हेलो फ्रेंट्स, human body में किसी भी nutrients का सही मात्रा में होना हमारे शरीर में अच्छा मना जाता है यदि किसी nutrients का हमारे शरीर में कमी हो गया तो बहुत सारे disease होने लगते हैं या उस nutrients का overdose हो गया उसकी कमी को पूरी करने के लिए दिया हम उसको ज़्यादा मत्रा में यूज कर लेते हैं तो भी हमारे शरीर के लिए काफी हमफुल मना गया है ऐसे में हमें एक पुश्रक्ततो जो की omega 3 के नाम से जना जाता है इस पुश्रक्ततो के बारे में बात करेंगे तोस्तो omega 3 जो होता है ये हमारे body में शरीर में heart को, bones को, यहां तक eyes को, skin को, hair को इन सभी के लिए काफी अच्छा पुश्रक्ततो मने जाता है आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि एक normal person और एक elite person को कितने mg इसको यूज करना चाहिए omega 3 को तो यदि आप समानी जीवन सहली जीते हैं तो omega 3 के जो डोज हैं वो 700 से लेके 1000 mg तक आप इस्तमाल कर सकते हो और यदि जीमोगर जाते हो एक elite person हो तो आपको इसे कम से कम 1500 mg तक तो इस्तमाल कर लेना चाहिए दोस्तों omega 3 जो है यह fatty acid होता है और यह हमारा body खुद बखुद नहीं बना पाता है इसलिए इसे बाहियो श्रोतों से हमें लेना बहुत ही आवशक होता है यह हमारे सरी के लिए काफी महत्पूर्ण पुशक तक तो है omega 3 के जो श्रोत है वो दो तरह के श्रोत है एक वेज और एक नॉन वेज vegetarian में आपको nuts हो गए अक्रोट हो गए अलसी हो गया, तेल हो गया, जैसरसो का तेल हो गया, mustard oil हो गया और सबजिया हो गया जैसे फूल गो भी हो गया, मटर हो गया, बिंस हो गया यह सब जो है omega 3 के natural source इन्हें का सकते है, vegetarian source का सकते है इसके अलावा यदि non-wage source की बात करते हैं, जैसे अंडा हुआ या मचली हुआ, यह इसके non-wage source हो गए मचली में अच्छी मात्रा में omega 3 पाय जाते हैं, और आप ऐसे market में कई तरह के product भी इसके आ रहे हैं जैसे fees oil के नाम से भी इसका product आता है, तो अब बात यह आती है कि बहुत सारे लोग जो है, non-wage होते हैं, बहुत सारे वेस्टेरियन होते हैं तो वेस्टेरियन लोग non-wage product को prefer नहीं करते हैं, वो नहीं लेते हैं तो ऐसे में हम कौन से products को लें, जो कि वेस्टेरियन परसन भी उसको इसको इस्तमाल कर सके, तो market में वेस्टेरियन पर्ड़क्ट भी आते हैं और एक और बात है, यदि आप omega 3 लेने की सोच रहे हैं, तो सबसे पहले आपको एक physician डॉक्टर से या किसी health expert से suggest जरूर हो लेना है कि आपको ये nutrients की आपके body को जुरत है या नहीं है इसा नहीं हो कि आपको कोई वीडियो देख रहे हैं, वीडियो से काफी excited होके उस product को इस्तमाल करना है एकदम से चालू कर दे, ऐसा नहीं करना है आपको सबसे पहले किसी health expert से advice ले लेना है कि क्या आपको उस nutrients की सही में जुरत है आपके body को या नहीं है और जुरत होने पर आप उस food supplement को कितनी मातरा में कैसे कब तक यूज करें ये जानना बहुत ही ज़रूरी है आपके शरीर में किस nutrients की कमी है इसको ये जानना तो जरूरी है साथ ही साथ उसको कितनी मात्रा में और कितनी देनों तक उसको आपके बोड़ी में उसको यूज कराना है इसकी जनकारी होनी बहुत ही आवश्यक है क्योंकि जितना नुक्सान कमी होने पर होता है उससे कहीं ज़्यादा नुक्सान उस नूट्रियन्स का ओवरडोज होने पर होता है इसलिए होवरडोज लेने से किसी भी नूट्रियन्स के लिए बचे दोस्तो ये एक छोटी सी जनकारी थी ओमेगा थ objects related ठीच आपको बीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरू बताइएगा विडियो लगा वो तो वीडियो को एक लाइक जरू कीजेगा और अपने दोस्तों के बीच में इसे शेर जरू कीजेगा to तो दोस्त नए है प्लीज चान को सब्सक्राइब कीजिएगा वेल आइकोन को प्रेस कीजिएगा ताकि समय समय पर जबी भी मैं नीव अपडेट्स अपलोड करूं यूटूब पर तो आप तक सबसे पहले पहुंचे फिलाहल दोस्तों मिलते हैं नए वीडियो और नई जनका किसाद धन्यवाद तो आप तो आप तो आप तो आप तो आप तो आप तो झाल